नमस्कार दोस्तों आज देश के उच्टम न्यायले ने भारती राश्ट्रिये कॉंग्रेस शिवसेना और राश्ट्रवादी कॉंग्रेस पार्टी की संयुक्त याचिका पर दोनों पक्षों की बहस सुनी भारती राश्ट्रिये कॉंग्रेस शिवसेना और न्सीपी की और से स्पश्ट और से हमने भिर दोराया कि महाराश्ट्र में प्रजा तंत्र की हत्या हुई है और जना देश को धूमिल कर समिधान को पाउं तले रोन दिया गया है और एक नाजायज भारतिये जन्ता पार्टी और अजीत पवार जी की अल्पमत वाली सांजी सरकार वहां बनाई गई है इसलिए अनुरोद किया गया उच्टम न्यायले को हमारे पक्ष की और से के एक फ्लोर टेस्ट यानि जन्मत को साबित करने के लिए विधायकों की संख्या का टेस्ट पॉरी तोर से ओर्डर किया जाए ताकि ये साबित हो जाए के बहुमत महाराश्टर के विकास के गठबंदन कॉंग्रेस, NCP और शिवसेना के गठबंदन के पास है सुप्रीम कोट को हमने 154 विधायकों के शपत पत्र भी दिखाए जो ये साफ साबित करता है के NCP, कॉंग्रेस और शिवसेना के पास संपूरन बहुमत है क्योंकि वो आंकड़ा 145 का है और 154 विधायक साथ है जैसे ही बाकी विधायक भाजप्पा की जेल से छुट जाएंगे तो ये संख्या और बढ़ने वाली है आदर्णी उच्तम न्यायलने ने दोनों पक्षियों के बहस को सुनकर मामला आरक्षित किया है और ये निर्णे कल साड़े दस पजे वो सुनाएंगे ऐसा उन्होंने आदेश दिया है कॉंग्रेस पार्टी शिवसेना और न्सिपी हमारे गठबंदन को ये विश्वास है कि माहराष्ट्रा में जनमत की जीत होगी बहजप्पा और अजीत पवार के समेत वो सारी ताक्तें जिन्होंने प्रजा तंत्र को पाउं तले रोंदा है जनमत का अपहरन किया है चीरहरन किया है समीधानिक संस्ताओं की गरिमा को धूमिल किया है उनको फलोर टेस्ट के अंदर करारा जबाब मिलेगा जब देविंदर फंडवीश जी और अजीत पवार जी को महराश्टर के चुने हुए विधायक अल्पमत में होने के कारण बाहर का रास्ता दिखाएंगे और कल के निर्णे के बाद वो प्रिक्रिया शुरू हो जाएगी ऐसा हमें विश्वास है क्योंकि समयदान और सक्टे की जीत ही आखिर में होगी मैं अब अनुरोद करूंगा इससे पहले के मैं इंग्लिश में कहूं आदर्निये और सवाल भी हम लेंगे आपके आदर्निये प्रित्वी राज चवान साहब जो पूरा मुख्यमंत्री है महराश्टर के के वो अपना पक्ष आपके समक्ष रखेंगे और शिरी मुकुल वासनिक जी वी विल जस्ट वेट पॉर एफ्यू सेकंद साथियों इस मकर्दमे का सवाल बहुत सीधा और आसान है आज महराश्टर में एक नाजाएस सरकर और नाजाएस मुक्यमंद्री बैठे हुए हैं यह साफ है जैसे कि सुरुजेवाला जी ने कहा कि मेरे पास मेरी हाथ में तीनों दलों के शिविसेना राष्टवारी कॉंग्रेस और कॉंग्रेस के 154 विधायों को के अलग-अलग एफिडिविट्स है साइंड एफिडिविट्स है कि हम एक साजा सरकार बनाना चाहते हैं शिविसेना के उद्धव ठाकरेजी के नित्रितु में एक और साफ बात है कि कुछ विधायकों ने इनसीपी के कुछ विधायकों ने दोनों जगा साइंड की हैं पहले जो सिग्निचर है वो गलती से उनकी अनुप्रति के बिना दिये गए हैं और अब उन्होंने हमें अपने खुद के इंडिविज्विडिविट्स दिये हैं ए एक इस तरह की परस्ति पैदा हुई है कि असलियत जानने के लिए फ्लोर टेस्ट के अलावा कोई दूसरा रास्ता नहीं है दोनों दलों ने फ्लोर टेस्ट स्वीकार किया है सवाल सिर्फ यह है कि हम चाहते हैं कि फ्लोर टेस्ट 24 घंटे के अंदर हो जैसे कि करनाटक में अपनाया गया था वही प्रोसेजर इस केस में अपनाया जाए अब विपक्षकियों से दलील रखे गए कि उनको और समय चीए अब क्यों समय चीए यह सवाल किस का सिंपल एक लाइन में प्रशन है कि क्या गोड़ा बाजार होने के अनुम्पति दी जाएगी हमारी गुजा जल्दी से जल्दी फ्लोर टेस्ट कराएं क्योंकि यह सुप्रीम कोट का ही फैसला है कि भूमत का फैसला चिरफ विदान सभा के सभागरा में ही हो सकता है हमें उम्मीद है कि कल जब सर्वचे नयाल है अपना फैसला सुनाएगी दोनों पक्षों की दलील सुनी जाएगी और अधिक समय दे देते हुए कल क्या कल 24 घंटे के अंदर सदेश्यों की शापत और उसका तुरंत बाद सीधे जद्मत का फैसला फ्लोर पे किया जाएगा अगर चुबिस घंटे रुकेंगे इस वान सब्सक्राइब हम सुनेंगे कौन सा फैसला है